साथियों नमस्कार, स्वागत है हमारे चैनल Easy Study Pharmacy, जहां दवाइयों की संपूर्ण जानकारी मिलती है। साथियों साथियों आज हम डिस्कशन करेंगे doctor Morepen product itch beat dusting powder. साथियों Itch Beat Dusting Powder जो बहुत ही अच्छा पाउडर है साथियों, ये एंटी फंगल क्लिनिकल प्रोवन है साथियों। साथियों हंड्रेड ग्राम का ये प्रोडक्ट है साथियों। साथियों ये जो है डॉक्टर मोरपेन लिमिटेड ये करके कंपनी है, उसका ये प्रोडक्ट है साथियों। साथियों इसकी जो एमआरपी है साथियों, ये देखिए साथियों एक सौ पंद्रह रुपये है। हंड्रेड ग्राम का ये पाउडर है, एंटी फंगल पाउडर है साथियों। इसके बारे में बात करेंगे, सबसे पहले जानेंगे डिस्क्रिप्शन के बारे में, साथ ही साथ बात करेंगे इसके हम इम्पॉर्टेंट की बेनिफिट यूजेस के बारे में एंड डायरेक्शन यूज एंड साथियों सेफ्टी इंफॉर्मेशन की बात करेंगे, कंपोजिशन की बात करेंगे हम। तो साथियों सबसे पहले जानेंगे description. Doctor Morepen itch beat dusting powder made with bacteriostatic formula. साथियों बैक्टीरियोस्टेटिक का मतलब होता है, जैसा कि आपको पता है कि inhibit and kill the growth of bacteria. किसी तरह का बैक्टीरिया की ग्रोथ है उसकी जो है इनहिबिट कर देता है विद डुअल एक्शन, और इसमें डुअल एक्शन है, हैं give instant cooling relief for effective long testing जो है। साथियों कहने का मतलब है कि जो शरीर में बैक्टीरियल प्रॉब्लम है उसको तो मारेगा मारेगा, साथ ही साथ क्या करेगा कि जो है जहाँ पे भी दिक्कत है, इचिंग है ये और वहाँ इन्फ्लामेशन है, रेडनेस है, उससे क्या होता है कूलिंग रिलीफ देता है, आराम देता है साथियों। और साथियों ये क्या होता है कि मतलब एंटी माइक्रोबियल भी है साथियों, माइक्रोब्स और बैक्टीरिया उसको मारता है और फंगल फंगल की ग्रोथ को रोकता है और फंगस को जो है डिस्ट्रॉय करता है। ये ये साथियों बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है साथियों। साथियों एक ही और चीज़ कहूँगा, ये बर्निंग और इचिंग ऑफ the skin अगर है और घमौरियाँ हैं, जैसा कि इसमें लिखा है फंगल इन्फेक्शन है, इचिंग है, और साथ ही साथ ये देखिए साथियों लिखा है इसमें कि स्किन इरिटेशन है और पिकलिंग हीट। पिकलिंग हीट मतलब जैसे गर्मी में क्या होता है, जैसे आजकल का गर्मी का दौर चल रहा है और बारिश आने वाली है, तो क्या होता है कि शरीर में घर्षण होता है और उससे इचिंग होती है, सूजन आ जाती है, रेडनेस हो जाती है और जो क्या कहते हैं कि घमौरियाँ निकल आती हैं, छोटे छोटे रेड रेड दाने निकल आते हैं, उसमें ये लगाने से बहुत ही लाभकारी है साथियों। It is use to treat various type of skin infection. किसी तरह का स्किन का इन्फेक्शन है उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। Usually the fungal type of skin infection, जैसे फंगस होता है, जैसे पेड़ पौधों में क्या होता है कि जैसे काई जम जाती है, उसी तरह शरीर में क्या होता है कि गर्मी और सर्दी की वजह से और जो है क्या होता है किसी तरह से मतलब स्किन में जो है क्या होता है कि टॉक्सिन्स की वजह से या केमिकल की वजह से या धूप की वजह से जो है रेडनेस हो जाती है। रेडनेस जब होती है फिर उसके बाद इचिंग होगी, फिर उसमें इन्फ्लामेशन हो जाता है। ऐसे केस में जो है Itch Beat Dusting Powder इस्तेमाल करेंगे तो तुरंत आराम मिलेगा। It also act against the infection causing micro organisms, और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो इन्फेक्शन है उसमें भी बहुत ही लाभकारी है। साथियों जैसा कि आपको बता दिया ये 100 ग्राम का पाउडर है, डॉक्टर मोरपेन कंपनी का एक सौ पंद्रह रुपये का ये पाउडर है। तो साथियों ये तो डिस्क्रिप्शन की बात हो गई है। यूजेस की साथियों अगर हम बात करेंगे तो ये क्या होता है, provide relief from itch, itch जिसको हम धोबी इच भी कहते हैं, एंड एथलीट फुट। साथियों एथलीट फुट क्या होता है कि जो है फंगस की वजह से जो पैर के बीच में जो है गैप होता है हाथ और पैर के, उसमें क्या होता है इचिंग होने लगती है और रेडनेस हो जाती है, इन्फ्लामेशन हो जाता है और खाल जो है निकलने लगती है, उसको जो है तुरंत इसको लगाने से आराम मिल जाता है साथियों। तो कहने का मतलब relief from itch and athlete foot. और ये साथियों क्या करता है, बैक्टीरिया की ग्रोथ को भी कंट्रोल करता है और उसके इन्फेक्शन को ख़त्म करता है। कूलिंग, ठीक है, इंग्रेडिएंट है एक तरह से, दैट प्रोवाइड इंस्टेंट रिलीफ, और तुरंत ये जो है राहत देता है। साथियों फंगल इन्फेक्शन है उसमें भी किसी तरह की दिक्कत है उसमें यूज होता है। पिकलिंग हीट हो जाती है, जैसे कि कील मुहासे, सॉरी जो घमौरियाँ निकल आती हैं उसमें भी, और इचिंग होती है उसमें भी, और स्किन इन्फेक्शन हो जाता है उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। साथियों कभी कभार क्या होता है कि किसी प्लांट के घर्षण से आपके पैरों में इचिंग होने लगती है, जैसे लोग खेत में जाते हैं या कहीं गार्डन में जाते हैं या वॉकिंग करने जाते हैं, और उससे क्या होता है स्किन में हल्का हल्का सा जैसे इचिंग होने लगती है, जिसको कहते हैं सहराती रहती है। ऐसे केस में इस पाउडर को लगा देंगे तुरंत आराम मिल जाएगा। और ये क्या होता है रिड्यूस स्किन इरिटेशन, और स्किन में जो इरिटेशन होता है उसको रिड्यूस करता है, और इचिंग सेंसेशन को ख़त्म करता है, और बर्निंग सेंसेशन को ये ख़त्म करता है। साथियों बहुत ही अच्छा ये पाउडर है। साथियों डायरेक्शन फॉर यूज की हम बात करेंगे, देखिए साथियों इसमें दिया भी है साथियों, जब भी आप परचेज करेंगे आएगा, देखिए डायरेक्शन फॉर यूज, तो इसमें लिखा है to be use as a dusting powder over affected part of the body. जहाँ पे भी दिक्कत है उस पे जो है इसको एज ए पाउडर की तरह जैसे होता है घरों में ना, उसको अप्लाई करेंगे। डस्टिंग पाउडर है, अफेक्टेड एरिया पे इसको जो है ढक्कन ये खोल के और इसमें होल है और उससे जो है मतलब लगा देंगे। साथियों इसको हमेशा जो है रूम टेम्परेचर पे अंदर रखना है। Store in a cool place and dry place and protect from light. साथियों ये नेट वेट 100 ग्राम है और बच्चों की पहुंच से दूर रखें साथियों। साथ ही साथ एक और चीज़ मैं कहूँगा साथियों, ये जो है क्या होता है कि पिकलिंग हीट पाउडर है तो ये जो है मतलब Apply itch powder itch itching powder over the affected area, relief prickling heat उससे आराम देता है, इचिंग सेंसेशन से आराम देता है, हीट रैशेज हो जाता है उससे आराम देता है, और बर्निंग सेंसेशन से भी आराम देता है। तो this is the direction for use. Safety information की बात करेंगे तो साथियों जब भी आप परचेज करें सबसे पहले देखें कंटेनर, इसको ढक्कन खोल के कि ये सील्ड है कि नहीं है। साथ ही साथ इसको क्या करेंगे, रीड द लेबल केयरफुली, कहने का मतलब है इसकी एक्सपायरी चेक करें। जैसे कि इसकी देखिए एक्सपायरी जो है साथियों ये जो है 2024 है। और साथ ही साथ इसको जो है क्या करते हैं कि डायरेक्शन फॉर यूज, इसको कैसे यूज करना है, और store in a cool place and dry place साथियों, और बच्चों की पहुंच से दूर रखें। ये जो है सेफ्टी इन्फॉर्मेशन है। साथियों इसके कंपोजिशन की बात करेंगे तो इसमें clotrimazole one percent weight by volume मिला है और टाल्क मिला है, जो बेस है इसका क्वांटिटी सफिशिएंट मिला है साथियों। साथियों ये मतलब बहुत ही अच्छी डॉक्टर मोरपेन कंपनी का प्रोडक्ट है, मार्केट में इजीली से मिल जाता है। साथियों इसके कंटेनर पे भी लिखा है clotrimazole dusting powder is ideal for prevention fungal infection, prickling heat, itch and skin irritation में बहुत ही लाभकारी है। साथियों कभी-कभी क्या होता है कि जो क्लोट्राइमाजोल क्रीम है उसका जैसे यूज होता है एथलीट फुट, एथलीट फुट में जैसा कि इसका भी यूज होता है, लेकिन बहुत घाव हो जाता है तो उसको भी लगाते हैं, अदरवाइज़ हल्का सा है तो उसको पा-, पाउडर के रूप में भी अप्लाई कर सकते हैं। और ये जॉक इच में भी और रिंग वार्म जिनको हो जाता है, कहने का मतलब दाद खाज खुजली होती है, उसमें भी अप्लाई किया जाता है। फंगल इन्फेक्शन जिसको हम कैंडिडियासिस कहते हैं उसमें भी इसका उपयोग किया जाता है। तो साथियों इसी के साथ विराम देंगे। किसी तरह की क्वेरी है आप हमें ज़रूर कमेंट करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथियों नमस्कार।